बताईए सब एक चीज को तो आप माल लीजिए जो अब की बार जंता ने एक ऐसे एलायंस को चुना भाय के कारण चुना जंता को जाना तर भाय ये था कि अगर कहीं वो एलायंस आ जाता दूसरा वाला जो जेडियू कॉंग्रेस का था तो कहीं ऐसा नहों कि सर्कों पर बिंदा राज आ जाए सर्कों पर लूट और शार्ण को पांचे के बाद से शुरू हो जाए ये एक लेकर ने की फैक्ता था हारने का गम भी होता है लेकिन हार करके इस तरह से मतलब छट पटाहट इस तरह की सब्जबाग दिखाना इस तरह से क्रेडिट लेने में आगे रहना ये अभी बिहार में महा गटबंदन की नेताओं की एक आदत सी बनती जा रही है तभी तो इस तरह के बयान भी सुनने को कि हो नितिश्गी सरकार चली नहीं डूब जाएगी खत्म हो जाएगी जिसन पर लटी है जहीए तो हमेशा यह सोचती है जंप करके इसको तोड़ दूंगी और वो प्रयास करती है इनके साथ भी यह हुआ आप यह देखिये इतने काटिक टक कर थी और इनकी एनलिस की आप मतलब गुडवक्ता देखिए कि यह पहले बोल रहे हैं कि हम जो है पूर्ण बहुमत से आ रहे हैं इन्हों ने महाल ऐसा बनाया है कि सब को यह कर दिया सारे चैनल को भी इन्हों कोई कमी नहीं है मंत्री और मिनिस्टर बनाने के लिए कई लोगों को यह बुला करके दूसरे पोस्त दे सकते हैं बलकि इसका एक पॉस्टिव मैसेज समाज में जा रहा है कि भाई देखिए ब्रस्टाचार के मामले में कोई भी हो उसको टॉलेट नहीं किया जाएगा और जि सब्सक्राइब के बाद गिर जाएगी तो वह मंत्र अभी इनको आजमा लेना चाहिए बिल्कुल के ठीक बात तो क्या लोगों को तो इक अठा कर नहीं पाए एक ही अपनी सरकार बात करने के लिए निशु जी क्या कोई गाहितरी मंत्र की तरह कोई फॉर्मूला है आपके एक मिनट सुनिए सवाल सुनिए देखिए बिना सवाल सुनिए अगर जबाब देंगी न तो फिर आप भी उसी तरह की बियान बाजी में फस जाएंगी जैसा कि आपके बड़े नेता तेजस्वी आदव कर रहे हैं और तमान छुट भाईये नेता जो आरजकल इसी काम में पहले सवाल सुनिए आप जो है कि आधार क्या है आपका किस आधार पर आपके नेता चाया हो तेजस्वी आदव हो या फिर जो जो छोटे मोटे नेता आजकल उभर आये हैं और उनकी तरफ से ब्यान होता है कि अगली होली नितिश कुमार नहीं खेल पाएंगा आधार है नौकरी का आयलान नितिश कुमार करते हैं उभी क्रेडिट आप लोग ले लेते आधार बताएं ऐसे काम नहीं चलेगा पास थोड़ी देर के बाद आते हैं लेकिन एक सवाल निशु जी पूछा गया क्या आधार है क्या तर्ख है नहीं बता पाएं लेकिन आप बता दीजिए कि आप लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं आपके महागटबंदन में कितनी दिक्त चल रही है है आपके कारिकर्टा कीतना कमजोर हो चुके हैं पांच साल में ऐसा लग रहा है कि प्रिंसिपल बेस धाम इनालिसिस करें तो जो यह बोल गए कि होली तक जो है यह सरकार गिर जाएगी सरकार गिरने का मतलब कहीं नके इनके पास कुछ ऐसा सोर्स या इन्फार्मिसन होगा कि पचीस लोग छोड़के हमारे पास आ जाएंगे सरकार तो ऐसे ही गिरेगी न कि करेंट सरकार से वोट सीटे कम हो जाएंगी अल्पमत में आ जाएगी अब मुझे आप एक चीज़ ये बताईए तलवार की धार पे चलने की कला बीजेपी ने बहुत अच्छे तरीके से डेवलप कर ली है ये अटर बिहारी बासपैई वाली सरकार नहीं है कि जहांते क्यवल एक वोट से भी गिर गई है अगर ये कोई गडबंधन बनाते हैं और चुनाओ जीतते हैं मार्जिनल विक्ट्री तीन सीटे ही जादा थी जितना इनको चाहिए तो उसको मैनेज करने की भी कला इनके अंदर बहुत अच्छी तरीके से आती है दूसरी सबसे important चीज देखिए बीजेपी के पास option इतने है अगर मैं केंदर की बात करूँ यानि नुकलियस की बात करूँ यानि बिहार की राजनीत की पटना में तो बीजेपी और उसके घटक डनों में मतलब जेडियू में भी ऐसा कोई नेता नहीं है और बीजेपी में भी वहाँ पे राजस्तर पे ऐसा कोई नेता नहीं है जो नितीज का साथ छोड़ने की हिम्मत करे तो इसके कारण मुझे नहीं लगता है कि किसी के पास कोई भी उसमें हम वगरा जितने है उनके पास कोई better option है पहली चीज दूसरी चीज अगर कोई ऐसा करता भी है तो एक जो प्रोटेक्टिव लेयर आप देखे पेरिफेरल पे बीजेपी का है पूरे देश में जो बीजेपी है सेंडरल की बीजेपी है वो भी नितीज का साथ यानि दोनों लोग एक देंगे बगावत करना तूट के जाना बहुत मुश्किल है बॉन्दिंग पूर्सेज इंगे बिल्कुल सहमत हूं देखे पत्रकार वही बात करता है निशू जी जो उसे दिखता है किसी का फेवर हम लोग नहीं कर रहे हैं लेकिन कई मिवान इस वक्त हैं एक एक मिश्रा जी हैं राजनितिक विशलेशक्स एक एक के पास चलते हैं मिश्रा जाहिब एक बात बताएं आधार में पूछा था आपसे ठीक है आधार मुझे भी कई चीजों का आधार दीखता है कि छट पताहट है एकदम से ऐसा लगा हम लोग को भी ऐसा लगा किसी के मूँ से एकदम से रोटी छीन ली गई हो और उसकी जो छट पताहट होती ह है वो देखने वाली होती है कुछ इस तरह से महागटबंदन के मूँ से उसकी जीत को छीन लिया गया लेकिन छीना तो नहीं किया जनता ने दरसल मैंडेट दिया और जिसके पक्ष में गया उसकी सरकार बन रही इसकी क्या छट पताहट हो सकती है लेकिन इसमें एक एक बात बताएं महागटबंदन के जो तमाम नेता है अनरगल बाते कर रहे है इसका कितना बड़ा खराब एफेक्ट हो सकता है मैं एक थोड़ा सा इनको चेतावनी की तौर पर कर रहा हूँ कितना खराब एफेक्ट हो सकता है जनता बदल चुकी है लालू स्टाइल नहीं चलेगा तेजस्वी स्टाइल भी नहीं चलेगा, तेजस्वी को भी बहुत गुरूम करने की जरुवत है पॉलिटिक्स में, क्योंकि ना तो ढंक से बोल पाते हैं, ना ढंक से अपनी बातों को रख पाते हैं, और वो गमई जो गमई वाली जो बाते होती ना बिहार में भी नहीं चलन करने वाला है, यंग जेनरेशन है और गमई की तरह आप पेश हो रहा हैं, जनता के बीच में कौन पसंद करेगा, पॉरी संकर मैंने एक चीज बोला था, कि बीजेपी ने तलवार की धार पे चलने की कला विक्सित कर रही है, कर ली है, बहुत स्ट्रॉंग यह हो गया है, य आप चीजों को मैनेज करने में कितने स्किल्ड हैं, तीन सीट, तीन सीट कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं होता है, अगर यह लोग चाहते तो यह भी उस चीज को कवर कर सकते थे, दस पंदर सीट कवर कर सकते थे, लेकिन अभी जैसे बात हो रही थी कि कॉंग्रेस में ब्ल लालसा होना और अच्छी बात मालता हूं अगर बिपक्ष के पास लालसा है, पताया मिस्रा जी देखिये यही बात दो है, यही बात लोगों को समझ नहीं आती. वाके वी बिहार में पालिसी पालिसी जैसी बाते दिखी जरता के बीच में इस वज़ा से आलोचनाओं के शिकार हुए निकीश कुमार क्योंकि देखिए निकीश कुमार का डाउन तो हुआ था और इसमां निकीश कुमार की चेहरे पर लोगों ने वोट नहीं किया जरूत है लोगों ने कई दूसरे फैक्टर्स पर वोट किये हैं अगर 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 बीजेटी को इतना कॉंफिडेंस होता ना मिश्वाजी तो फिर दो लोगों को के साथ खड़ा नहीं किया जाता है निकीश कुमार पर एक तरफा बहुत दी मांदारी के साथ बढ़े सपोर्ट करते हुआ है बताई एक चीज़ आप माल लीजिए जो स्वक्ष राजनितिक होने का जो तमगा है जो इमेज बनी है वो तो नितीश कुमार की है पब्लिक पर देश हो बाते हमारे पख़ और बिक परदेश नहीं ब्यांगी मैं पूरे ब्रीकास की बाते करूं में विकास हो थे were градि मुद्धा को चुना भय के कारण चुना जनता को जादातर भय यह था कि अगर कहीं वह एलाइंस आ जाता दूसरा वाला जो जेडियू कॉंग्रेस का था तो कहीं ऐसा नहीं हो कि सर्कों पे बुंदा राज आ जा जाए सर्कों पे लूट और शांट को पांगे के बात से शुरू हो जाए बिहार वाले भी जानते हैं कितना विकास हुआ कितना करना आए कितना नहीं है बिहार के विकास के फैक्त को सारी पॉलिटिकल पार्टियां जेडियू और जेडि सारे नेता जानते हैं पब्लिक भी जानती है तभी पब्लिक भी विकास की डिवान करती है सबसे बड़ा जो सब्सक्राइब पर चेहरा उनको लगा बीजेपी और इन दोनों का मैट शुसासन सभ्यराजनी इन सब चीजों में अच्छी बनी हुई है यह लोग अच्छे प्रैक्टिसेस करते हैं पॉलिटिकल प्रैक्टिसेस इनके अच्छे है तो जंगल राज की वापसी नहों इसको बचाने के लिए यह मार्जिनल विट्री और मुझे तो एक एक मुझे तो यही लगता है जो बहुत लंबी लिस्ट है निशुजी वाप वहाद तक मिहार के चंपक में छपती थी हर बाद सारे अग्बारों में छपता था लालु यादों के साले बिना टिकर दिल्ली आते थे दूसरों की सीट उठा देते थे और बीच में जंगल राज में गुंडे उठा लेते थे एकदाम एकदाम स्रीवाद अब जब्लिक की सबसे बड़ी जरूरी होती है आप गुले आप हारत की जंगल राज की बात करनी भी नहीं चाहिए मैं पूछी लेता हूं अच्छा निशू जी एक चीज़ बताएं जब रहे जब सुनिये तो आप सवाल सुनिये सवाल पूछता हूं मुझे एक चीज़ बताएं लेने का हाख है जो हमारे मित्र हैं उनको भी बहुत खुश होने की ज़रूरत नहीं है तो बार बर बार आई थी न तो अपने ही घर में कैल हो गये थे रास्ता नहीं पार कर पा रहे थे आपकी सीटे जो इतनी कव हुई है आप रिट्रोस्पेक्शन करिये जो मैंने बोला विकास भले ही सबने किया उटे मूँ में जी राफ 15 साल का ताहिमा आपके बहुत था अगर आप चाहते तो स्वास्ताइब कुछ और बेसे चुश्टाया होती थी उनको आप बहुत बहुत बहा बहुत बहुत अधा है लगता है कि सुन लिए बलीदानी साहब आप जो बॉर्डर लाइन पर अपक गया उसके पीछे रीजन ही है कि आपकी परफॉर्मेंस उतनी नहीं है पाई आप लिए डिवर्मेंस अगर अधी और और अधय ज़के तेक है कि अधी। रझाली साहब सुनि है सुनिये सुनिय सुनिय सुनिया आपके आप से बहुत अच्छी बात है का बिश्तार भी नहीं स rockette कोjak टाय किया उसके बाद जो है उसके बाद जिन लोगों को लग रहा है कि सरकार फिल्ट यह नहीं नहीं तो आप कैसे बन सकता है कि गवर्मेंट बन जाए दो तीन महीने तक देख लिए परफॉर्मेंस क्या है रही बात दूसरी देखे भेडिया आया वाला आप लोग जो हैं अपनी इमेज मत बनाई आप लोग अपनी अपनी क्या करते रही हैं तो पब्लिक्स यही समझती है बेडिया है अर बार यही बोलते आप लोग तो ऐसी इमेज डेखे आप लोग यहां बैट के अपनी पार्टी का नुक्सान लोग नहीं कर रहे हैं कि ऐस व कैसे हैं और मैं इस लिए झाल झाल